सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है से बिग बॉस तक का सफर तै करने वाली कांस में ब्यूटी का जल्वा बिखिरने वाली टीवी की मोस्ट डिमांडिंग, मोस्ट फॉपलर, हाइस बिड आक्टरस हीना खान इस वक्त कैंसर के तीस्टे स्टेच से जुझ रही है ब्रस्ट कैंसर से वो पेड़ित है जिसका उन्हें दूर दूर तक कभी अंदाजा नहीं था कि ऐसे उन्हें अपनी संदगी में बदलाव का स्तामना करना पड़ेगा खेर हीना खान ने सच्चाई को एकसप्ट किया और इसे नई जीवन के तोर पर लिया है और इसे वो श्विकार भी करती नसराई है कि ये उनकी अब जंदगी है खेर इस बीच हीना खान को अपनी मा का फुल सपोर्ट मिला और इसके साथ साथ अब उनके रूमर बॉर्फरेंड रॉकी जैस वाल ने भी उनको सपोर्ट करने के लिए उन्हें अच्छा फील कराने के लिए लिया डिसिजन कि क्यों ना हीना खान के मन पसंदिदे पकवान को उनके तौफे के तौर पर उन्हें ट्रीट दिया जाए हीना खान की बॉइफरेंड रॉकी जैस वाल ने हार्ट मिल्टिंग पोस्ट भी शेर किया और एडमिट किया कि हीना को ब्रेस्ट कैंसर है और ट्रीटमेंट उनका काफी हार्ड चल रहा है और इसलिए उन्हें स्पेशल पैमपर की जरूरत है और उन्हें पैमपर करने के लिए स्पेशल मिल्ट से बहतर तरीका उन्हें और नज़र नहीं आया रौकी ने अपने हाथों से स्पेशल मील हीना खान के लिए तयार किया और साथ में हीना खान की फोटोस भी शेयर की जिसमें वो टूल्स नज़र आई है बलू आपरुन के साथ हाथ में ली हुई टेस्टी मील का इंतजार करती भी हीना खान को लेकर रौकी ने लिखा जब वो हस्ती है तो रोशनी और चमक उड़ती है वो मेरी जिन्दगी को असल मायने में खुशनुमा बनाती है जब वो मेरे साथ होती है मैं जादा जीता हूँ जब मैं उनके साथ होता हूँ तो कुछ और फर्क ही नहीं पड़ता मैंने उनके लिए उनका फीवरेट मील तयार किया है वीकेन स्पेशल है ये मेरे लव के लिए ये रौकी जैश्वाल ने लिखा बता दे केमो तेरेपी की वज़े से हीना अपने बाल खो रही है